नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत। एक बेहतरीन टॉपिक पशु परिचर भर्ती 2024 आपके सामने है। नया सिलेबस जारी हो चुका है और नए सिलेबस के अंदर पशुपालन से रिलेटेड जो टॉपिक हमारे लिए गए हैं उनमें जंतु जनन, जंतु पाचन, जंतु श्वसन, प्रमुख रोग, आवास व संरक्षण, पशु उत्पादकों का पोषक मान, पशु कृषि, कुक्कुट पालन, आधुनिक विश्व के चरवाहे, वन्य प्राणी, उनका जीवन व वन्य जीव संसाधन, इनसे जुड़े हुए इस क्लास के अंदर मैं 100 क्वेश्चन लेकर आया हूं। और ये 100 वो क्वेश्चन है जो आपको शुरू से अंत तक देखने, आपको नए पशुपालन जो पार्ट 6 दिया गया है हमारे सिलेबस में उसके बारे में पता चल जाएगा कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आने वाले हैं, आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। दोस्तों एक बार जो साथी मेरे साथ जुड़ रहे हैं जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो भी साथी पशु परिचर भर्ती की तैयारी में लगे हुए हैं उन सभी साथियों से यही कहना चाहता हूं कि पशु परिचर crash course Kuchaman online classes जो हमारी ऐप है उस पर अवेलेबल है। ये कोर्स जिसमें आप 55 दिन, अरे 55 छोड़ो 45 दिन में ही कर लोगे, क्योंकि जो हमारा सिलेबस है उस पर आधारित कंप्लीट सिलेबस ये रहेगा। एक बार आप ऐप पर जाकर कोर्स पर विजिट करें और कोई बड़ी रकम नहीं है, मात्र और मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में ये अवेलेबल है, जितने के तो आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट मिल जाएगी। तो एक बार सभी साथी Kuchaman Online Classes ऐप पर जरूर विजिट करें। अब हम चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, उत्पत्ति के आधार पर एशियाई वर्ग की मुर्गी है, कौन सी है? ब्रह्मा। उत्पत्ति के आधार पर एशियाई वर्ग की मुर्गी, कुक्कुट पालन है ना हमारे टॉपिक, तो वहां से। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलार्प मुर्गी की नस्ल किस मूल की है? कहां की है? इंग्लिश वर्ग की। किसकी है? इंग्लिश वर्ग की मुर्गी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई वर्ग की मुर्गी नस्ल ब्रह्मा, कोचिन और लेगसन तीनों है, तो ये सभी डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमध्य सागरीय वर्ग की नस्ल है, भूमध्य सागरीय लेगोर्न है, ब्लू एंडल जियन है, एनकोना है, भूमध्य सागरीय वर्ग की, तो सभी ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मिनोरका मुर्गी की नस्ल किस वर्ग की है? मिनोरका मुर्गी की नस्ल है ये भूमध्य सागरीय वर्ग की है। किसकी है? भूमध्य सागरीय वर्ग की। क्वेश्चन नंबर छह, कौन सा मिलान गलत है वो आपको बताना है।
भारतीय नस्ल चिंतागोग, इंग्लिश, कॉर्निश, अमेरिक, न्यू हैम्पशायर, एशियाई, रोड आइलैंड। आगे क्वेश्चन आएगा, रोड आइलैंड एशियाई वर्ग की नहीं है, डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन है आपका, अंडा देने वाली मुर्गी की नस्ल मिनोरका, व्हाइट लेगहॉर्न, एनकोना सभी, डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, द्विउद्देश्य वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? द्विउद्देश्य वाली रोड आइलैंड रेड, ये द्विउद्देश्य वाली मुर्गी की नस्ल है। अगला क्वेश्चन है, व्हाइट लेगहॉर्न का मूल स्थान कहां पर है? इटली। व्हाइट लेगहॉर्न का मूल स्थान है इटली दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस, विश्व में सबसे ज्यादा अंडे देने वाली मुर्गी की नस्ल, सबसे ज्यादा अंडे देती है व्हाइट लेगहॉर्न। कौन सी? व्हाइट लेगहॉर्न सबसे ज्यादा अंडे देने वाली नस्ल। अमेरिकन वर्ग की मुर्गी की नस्ल, अमेरिकन वर्ग की वाइनडॉट, रोड आइलैंड रेड आ गया ना, कहां की है? अमेरिकन वर्ग की है। प्लाईमाउथ रॉक तीनों ही है, तो सभी ऑप्शन डी सही रहेगा। नेक्स्ट है, असील व मलाया तथा इंग्लिश लड़ाकू नस्लों के संकरण से विकसित मुर्गी की नस्ल कौन सी है? तो वो है रेड कॉर्निश। कौन सी है? Red Cornish. क्वेश्चन नंबर तेरह है, मुर्गी का वैज्ञानिक नाम गेलस गेलस। मुर्गी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? गेलस गेलस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई? कब हुई थी? उन्नीस सौ उनासी के अंदर, उन्नीस सौ उनासी में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक मुर्गी के अंडे का औसत भार कितना होता है? एक मुर्गी के अंडे का औसत भार होता है अट्ठावन ग्राम। कितना होता है? अट्ठावन ग्राम दोस्तों। नेक्स्ट है, अंडे में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? अंडे में प्रोटीन की मात्रा होती है ग्यारह पॉइंट आठ प्रतिशत, ग्यारह पॉइंट आठ प्रतिशत। नेक्स्ट है, मुर्गी मांस यानी चिकन में प्रोटीन की मात्रा लगभग होती है, कितनी होती है? सोलह से बाईस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर अठारह, मुर्गी के मांस को क्या कहा जाता है? व्हाइट मीट। मुर्गी का मांस कहलाता है व्हाइट मीट। क्या? White meat. क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सी मुर्गी नस्ल मलाया गेम, लेगहॉर्न तथा एशियाटिक मूल की नस्ल के संकरण से विकसित की गई है? कौन सी की गई है? Rhode Island red, Malaya game, Leghorn, Asiatic मूल से। क्वेश्चन नंबर बीस, अंडे के कवच में भारात्मक दृष्टि से किसकी मात्रा सर्वाधिक होती है? किसकी होती है? कैल्शियम कार्बोनेट की। किसकी होती है? कैल्शियम कार्बोनेट की, कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट, दूध में औसतन कितने प्रतिशत लैक्टोज होता है? दूध में कितने प्रतिशत? चार पॉइंट पांच प्रतिशत, चार पॉइंट पांच प्रतिशत लैक्टोज। क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रोटीन किसमें पाया जाता है? खिस में। सर्वाधिक प्रोटीन किसमें होता है? खिस के अंदर। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, दूध में औसतन वसा रहित पदार्थ कितने होते हैं?
8.5 प्रतिशत। दूध में औसतन वसा रहित पदार्थ यानी एस एन एफ आठ पॉइंट पांच प्रतिशत। नेक्स्ट है, राजस्थान में तरल दूध का सर्वाधिक उपयोग होता है किसमें? घी बनाने में। राजस्थान में दूध से सर्वाधिक घी बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 है, दूध में औसतन प्रोटीन कितना होता है? दूध में औसतन प्रोटीन होता है 3.5 प्रतिशत। कितना? 3.5 प्रतिशत होता है दोस्तों। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है आपका, दूध में निम्न में से सबसे अधिक पाया जाता है, क्या पाया जाता है? कैल्शियम। दूध में सर्वाधिक कैल्शियम पाया जाता है। नेक्स्ट, दूध में औसतन लैक्टिक एसिड होता है। लैक्टिक एसिड कितना? 0.14 प्रतिशत, जीरो पॉइंट एक चार प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 28 है, क्रीम का अपेक्षित घनत्व होता है, क्रीम का अपेक्षित घनत्व होता है जीरो पॉइंट नौ तीन, जीरो पॉइंट नौ तीन। क्वेश्चन नंबर 29 है, खिस में जल की मात्रा होती है, खिस, खिस के अंदर जल की मात्रा पचहत्तर प्रतिशत। कितनी होती है? पचहत्तर प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 30 है, दूध में अम्लीयता परीक्षण के लिए काम में लेते हैं, क्या लेते हैं? Sodium hydroxide. क्या काम में लेते हैं? Sodium hydroxide. Question number 31 है, शुद्ध दूध में सेपरेटा मिलाने से अपेक्षित घनत्व है। सेपरेटा अगर शुद्ध दूध में हम मिलाते हैं तो जो घनत्व है, अपेक्षित घनत्व है, ये बढ़ जाता है। क्या होता है? बढ़ जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 32 है, प्लास्टिक क्रीम में वसा की मात्रा कितनी होती है? प्लास्टिक क्रीम और उसके अंदर वसा की मात्रा कितनी होती है? 45 से 60 प्रतिशत। कितनी? 45 से 60 प्रतिशत। नेक्स्ट है, दही में वसा की मात्रा होती है, दही और दही के अंदर वसा की मात्रा 5 से 8 प्रतिशत। कितनी होती है? 5 से 8 प्रतिशत। नेक्स्ट है, दूध के प्रोटीन जो बर्तनों की सतह पर चिपक जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? Milk stone. क्या कहलाते हैं? Milk stone. Next है, दूध में केसिन किस रूप में पाया जाता है? दूध के अंदर केसिन कोलाइडल के रूप में। किसके रूप में? कोलाइडल के रूप में। क्वेश्चन नंबर 36 है, दूध का उबाल बिंदु होता है, दूध का उबाल बिंदु कितना होता है? 101 degree Celsius, 101 degree Celsius. Question number 37 है, भैंस के किस से संगठन के आधार पर गलत है? संगठन के आधार पर आगे क्वेश्चन इससे रिलेटेड और बढ़ा रहा है। जल 70.90, कुल ठोस 29.10, केसिन 80, यह गलत है। केसिन कितने प्रतिशत होता है भैंस के दूध में? भैंस का खिस और उसके अंदर केसिन कितने प्रतिशत होता है बताने का कष्ट कीजिएगा। खिस का अपेक्षित घनत्व होता है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, किसका अपेक्षित घनत्व कितना होता है? एक पॉइंट जीरो चार चार, एक पॉइंट जीरो चार जीरो से एक पॉइंट जीरो आठ जीरो तक। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, किसका अपेक्षित घनत्व सर्वाधिक होता है? अपेक्षित घनत्व सर्वाधिक होता है सेपरेटा दूध का। किसका? सेपरेटा दूध का दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चालीस है, किसका हिमांक बिंदु कितना होता है? किसका हिमांक बिंदु होता है माइनस जीरो पॉइंट छह जीरो तीन डिग्री सेल्सियस दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, दूध में न्यूनतम वसा की मात्रा होनी चाहिए। दूध में न्यूनतम वसा की मात्रा तीन पॉइंट दो पांच प्रतिशत, तीन पॉइंट दो पांच प्रतिशत होनी चाहिए। दूध में प्रोटीन किस रूप में पाई जाती है? दूध के अंदर जो प्रोटीन होती है वो किस रूप में पाई जाती है? कोलोइडल स्टेट के रूप में, कोलोइडल स्टेट के रूप में। क्वेश्चन तैंतालीस, किस अम्लता पर दूध गर्म करने पर फट जाता है? किस अम्लता पर? 0.32 प्रतिशत अम्लता पर दूध फट जाता है। क्वेश्चन चवालीस, दूध में पानी की मिलावट होने पर दूध का रंग होता है कैसा होता है? हल्का नीला। जैसे ही दूध में आप पानी मिलाओगे हल्का नीला दूध रंग है देने लगेगा। टेबल क्रीम में वसा प्रतिशत पाई जाती है। टेबल क्रीम और टेबल क्रीम के अंदर वसा प्रतिशत 18 से 25 प्रतिशत। कितनी होती है? 18 से 25 प्रतिशत। क्रीम सेपरेटर मशीन से क्रीम निकालने के लिए दूध का तापक्रम होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 32 से 37 डिग्री सेल्सियस, 32 से 37 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है, दूध से दही जमाने के लिए उपयुक्त तापमान। दूध से अगर आप दही जमा रहे हैं तो लगभग दूध का टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। कितना? 10 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। नेक्स्ट है, दही में लैक्टिक अम्ल की मात्रा पाई जाती है। दही के अंदर लैक्टिक अम्ल 0.6 से 1.1 प्रतिशत लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। क्वेश्चन उनपचास, दूध को दही में परिवर्तित परिवर्तन करने वाले जीवाणु। दूध को दही में परिवर्तन करने वाले जीवाणु Streptococcus lactis, Lactobacillus acidophilus, Streptococcus casei, तीनों है तो उपरोक्त सभी। ऑप्शन डी सही रहेगा। क्वेश्चन पचास, गाय के दूध में प्रोटीन पाई जाती है। गाय के दूध में प्रोटीन होती है तीन पॉइंट पांच जीरो प्रतिशत ओरिजिनल के अंदर। बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, रायका समुदाय के लोग किस राज्य में रहते थे? किसमें? रायका समुदाय राजस्थान में। रायका समुदाय का मुख्य ऊंट पालन क्या है? ऊंट पालन। रायका समुदाय के मुख्य देवता देखें नहीं, कमेंट करना। मुख्य देवता पाबूजी है या गोगा जी है? मारवाड़ में ऊंट लाने का श्रेय किनको है? तैयारी की है तो काफी इंपॉर्टेंट। और अब से लगातार प्रतिदिन आपको mcqs, हर एक टॉपिक के mcqs, चाहे जीके हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे गणित हो, चाहे पशुपालन हो, एक एक टॉपिक के क्वेश्चन यहां पर करवाए जाएंगे। तो जिन साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, ये गलती मत कर देना कि आप आज इस वीडियो को छोड़कर चले गए पूरा देख के और फिर क्वेश्चनों के लिए आपको कहीं पे जाना पड़े, क्योंकि टॉपिक वाइज क्वेश्चन सिर्फ Kuchaman online classes YouTube चैनल पर मिलेंगे। और जो साथी कोर्स में जुड़ना चाहते हैं, जो साथी तैयारी करना चाहते हैं, जो साथी अपना स्कोर 130 पहुंचाना चाहते हैं, वो Kuchaman Online Classes पे जाके क्रैश कोर्स आज ही ज्वाइन कर लें। समझ गए? आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर 52। अफ्रीका का सबसे पुराना चरवा कबीला कहलाता है, क्या कहलाता है? मासाई। अफ्रीका का सबसे पुराना चरवा समुदाय मासाई। नेक्स्ट है, मासाई समाज में सामाजिक परिवर्तन इनमें से कौन थे? वरिष्ठजनों व योद्धाओं के बीच उम्र के आधार पर परंपरागत फर्क पूरी तरह खत्म भले ना हो, पर बुरी तरह अस्त व्यस्त जरूर हो गया। अमीर और ग्राम देहाती लोगों के बीच एक नया भेदभाव पैदा हुआ। दोनों सही है, तो सी ऑप्शन ए और बी दोनों सही रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 54 है, रायका समुदाय के लोग ज्यादातर किस पशु को पालते हैं? ऊंट को। किसको? ऊंट को रायका समुदाय के लोग ज्यादातर पालते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, गुज्जर बकरवाल समुदाय के लोग कहां रहते हैं? जम्मू कश्मीर में। कहां पर? जम्मू कश्मीर के अंदर। क्वेश्चन 56 है, महाराष्ट्र का एक महत्वपूर्ण चरवाहा समुदाय कौन सा है? धनगर। कौन सा है? धनगर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 57 है, औपनिवेशिक सरकार ने अपराधी जनजाति अधिनियम कब पारित किया था? कब पारित किया था? 1871 में। कब किया था? 1871 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 58, गद्दी रहते हैं, गद्दी कहां पर? हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश का चरवा समुदाय है गद्दी आपका। अगला क्वेश्चन है, 1947 ईस्वी के बाद चरवाहों ने कौन सी नदी पर रोक लगा दी थी? कौन सी पर? सिंधु नदी पर। किस पर रोक लगा दी? सिंधु नदी पर। क्वेश्चन नंबर 60 है, बाबर किसे कहते हैं? बाबर किसे कहा जाता है? पहाड़ी क्षेत्रों में सूखे जंगल का इलाका बाबर क्या कहलाता है? बाबर कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 61, गुजर बकरवाल, बकरवाल समुदाय के लोग गर्मी में कहां रहते थे? गर्मी के अंदर ये लोग कहां पर रहते थे? कश्मीर घाटी, शिवालिक की पहाड़ियां, गंगा के मैदान, अरावली पर्वत, कश्मीर घाटी के अंदर, यानी शिवालिक की जो पहाड़ियां हैं उनसे नीचे आ जाते थे ये। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के चरवाहों को क्या कहा जाता है? जम्मू कश्मीर के चरवाहों को गुज्जर बकरवाल कहा जाता है। नेक्स्ट है, अफ्रीका में कौन सा समुदाय है? अफ्रीका के अंदर बेदुइंस, बर्बेर्स, मासाई तीनों है, तो डी ऑप्शन सभी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, हिमालय के अधिकांश चरवा समुदायों में निम्न में से कौन सी समानता पाई गई? कौन सी? ये लोग मूल रूप से घुमंतु होते हैं, ये लोग चक्रीय रूप से स्थान बदलते रहते हैं, ये लोग चरवाहे समुदाय के लोग हैं, यानी उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, राजस्थान का एक महत्वपूर्ण चरवा समुदाय कौन सा है? रायका। कौन सा है? रायका। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, उत्तरी केनिया से तंजानिया के घास मैदान को किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है? मासाई लैंड के नाम से। किस नाम से? मासाई लैंड के नाम से। क्वेश्चन अड़सठ है, निम्न में से कौन सी बात चरवाहों के जीवन पर नाटकीय प्रभाव नहीं डालती है? कौन सी बात नहीं डालती है? पहला, विकासशील रोपण खेती, यह प्रभाव नहीं डालती है। चरवाहों के खेतों के में रूपांतरण, वन कानूनों का अधिनियम, नए कर लगाकर आमदनी बढ़ोतरी की आवश्यकता, यह डालती है। एक भी जो ये सौ क्वेश्चन है, इनकी पीडीएफ की आपको जरूर आवश्यकता होगी, और पीडीएफ के लिए आपको Kuchaman Online Classes जो हमारा टेलीग्राम है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, वो आपको ज्वाइन करना है। क्वेश्चन 69 है, सर्दी में गुज्जर बकरवाल समुदाय के लोग कहां चले जाते थे? कहां? सर्दी, सर्दी के अंदर नीचे आते हैं तो शिवालिक की जो निचली पहाड़ियां हैं वहां पर, और गर्मी में कश्मीर घाटी यानी ऊपर चले जाते थे। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन अफ्रीका के चरवा नहीं है? कौन नहीं है? देखिए, मासाई, सोमाली, धनगर। धनगर भाई जी महाराष्ट्र के हैं। कहां के हैं? महाराष्ट्र के। महाराष्ट्र के धनगर जो है चरवा समुदाय है दोस्तों। काफी इंपॉर्टेंट और बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए रह सकता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71, कुछ रोगों से रिलेटेड जो हमारे टॉपिक है उनसे भी क्वेश्चन लेते हैं, वो भी देखते हैं कि रोगों से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर हमें देखने को मिलेंगे दोस्तों। एफएमडी रोग यूरोपियन देशों में किस कारण फैलता है, किस कारण होता है? एओसी वायरस के द्वारा, एओसी वायरस के द्वारा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 72, मिल्क फीवर से संबंधित गलत कथन कौन सा है? शरीर के तापमान में कमी, हाइपोकैल्सीमिया, हाइपोग्लाइसीमिया, ये नाम है इसके। उपरोक्त में से कोई गलत नहीं है तो डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 73, मिल्क फीवर रोग का कारण रक्त में कैल्शियम की कमी, रक्त में कैल्शियम की कमी। नेक्स्ट, रानीखेत बीमारी के बारे में सत्य कथन नहीं है जो गलत है। पहला, श्वसन व तंत्रिका तंत्र प्रभावित, प्रथम दिन पर वैक्सीन स्ट्रेन गलत, तो ऑप्शन बी, पैर व पंखों में लकवा, टार्टर फ्यूरेंस वायरस के द्वारा रानीखेत बीमारी फैलती है। अगला क्वेश्चन है, मुर्गियों में चेचक बीमारी होती है किसके कारण?
बोरेलियोटा एबियम के द्वारा, बोरेलियोटा एबियम के द्वारा। सी ऑप्शन आपनो सही रहसी। क्वेश्चन नंबर चिंतर है, पेचिस रोग का कारक है, पेचिस रोग, और पेचिस रोग का कारक है कोक्सीडियम जर्नाई, कोक्सीडियम जर्नाई दोस्तों। नेक्स्ट, सांप द्वारा काटे गए स्थान के पास में किसका दो प्रतिशत गोल का इंजेक्शन सर्वोत्तम एंटीडोज होता है? लाल दवा का। किसका होता है? लाल दवा का। क्वेश्चन अठहत्तर है, मैग्नीशियम सल्फेट की कितने ग्राम मात्रा गाय व भैंस में जवर रोधी का काम करती है? कितने? 50 से 125 ग्राम मात्रा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 79, लासोटा एवं Mukteshwar strain R to B टीका आता है किसके लिए? रानी खेत के लिए। किसके लिए आता है? रानी खेत के लिए। क्वेश्चन नंबर 80 है, आपरा सही करने के लिए काम में लेते हैं कौन सा कैनुला? ट्रोकार कैनुला, ट्रोकार कैनुला काम में लिया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है आपका, मिल्क फीवर किस समय ज्यादा होता है? मिल्क फीवर, मिल्क फीवर प्रसव के बहत्तर घंटे तक, प्रसव के बाद बहत्तर घंटे तक। क्वेश्चन नंबर 82 है, गलघोटू सबसे ज्यादा किस जानवर में होता है? गलघोटू सबसे ज्यादा होता है भैंस में। किसमें होता है? भैंस के अंदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, थनैला सबसे ज्यादा किसमें होता है? थनैला सबसे ज्यादा होता है गाय में। किसमें? गाय के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट, गाय का लेटी हुई अवस्था में लगातार फ्लैंक की ओर गर्दन मोड़कर देखना किसका लक्षण होता है? किसका लक्षण होता है? मिल्क फीवर का। किसका होता है? मिल्क फीवर का ये लक्षण है जो होता है दोस्तों। काफी इंपॉर्टेंट और काफी बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए ये रह सकता है, इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हुए आपको आगे बढ़ना है दोस्तों। आगे चलिए, गिल्टी बुखार किसे कहते हैं? गिल्टी बुखार, और गिल्टी बुखार किसे कहा जाता है? एंथ्रेक्स को। किसको कहा जाता है? एंथ्रेक्स को गिल्टी बुखार कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ऊंट में सर्रा बीमारी का वाहक मक्खियां। ऊंट में सर्रा बीमारी मक्खियों के कारण फैलती है। नेक्स्ट है, H S B Q E T बीमारियां फैलती है किसके कारण? वर्ष, सॉरी, कब? वर्षा ऋतु में। कब फैलती है? वर्षा ऋतु के अंदर ये बीमारियां फैलती है। नेक्स्ट है, एफएमडी मुख्यतः होती है, एफएमडी मुख्यतः वर्षा ऋतु में। कब होती है? वर्षा ऋतु के अंदर। क्वेश्चन 89 है, H S B Q E T का टीकाकरण करते हैं, कब करते हैं? H S B Q E T का टीका मई या जून महीने में, मई या जून महीने में किया जाता है। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन 90 है, एफएमडी टीकाकरण का सही समय होता है कब? या तो जून में या दिसंबर में एफएमडी टीकाकरण का सही समय होता है दोस्तों। क्वेश्चन 91 है, आम के फल में खाने वाला भाग, आम के फल में खाने वाला भाग क्या कहलाता है? मध्य फल भित्ति, मध्य फल भित्ति। 92 है, समसूत्री विभाजन होता है, तो पशु जनन भी है ना हमारे। समसूत्री विभाजन किसमें? कायिक कोशिका में, कायिक कोशिका के अंदर। नेक्स्ट, बिना निषेचन के फल बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहा जाता है? पार्थेनोकार्पिक, पार्थेनोकार्पिक। नेक्स्ट, इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता? वह जिसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता, मेंढक में आंतरिक निषेचन नहीं होता है, बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, द्विखंडन एक प्रकार का, द्विखंडन एक प्रकार का अलैंगिक जनन है। क्या है? अलैंगिक जनन दोस्तों। क्वेश्चन 96, इनमें से कौन अंडज है? अंडज एरा एक एकिडना, एकिडना क्या है? अंडज है दोस्तों। क्वेश्चन 97 है, इनमें से पूरे जीवन में एक ही बार पुष्पित होते हैं, एक ही बार पुष्पित होते हैं बांस। कौन? बांस दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में से कौन द्विगुणित है? द्विगुणित युग्मनज। युग्मनज क्या होता है? द्विगुणित। क्वेश्चन 99 है, किस फल का बीज चोल खाया जाता है? किसका खाया जाता है? शरीफा, लीची, जायफल, इनमें से सभी का, इनमें से सभी का। नेक्स्ट, समयुग्मकी पाई जाती है किसमें? सेवाल में। समयुग्मकी सेवाल के अंदर पाई जाती है। तो यहां पे आपका ऑप्शन ए सही रहेगा दोस्तों। कुल मिलाकर 101 क्वेश्चन थे जो हमने यहां पर अटेंड कर लिए। अब देखिए एक बार जो साथी, पहले तो बता दो कमेंट करके कि ये 100 क्वेश्चन आपके सामने आपको कैसे लगे, जल्दी से कमेंट करके बताइए। और साथियों वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और यह समय है जिस समय अगर आप पशु परिचर क्रैश कोर्स पर जुड़ते हैं तो लगभग आपकी संभावना है वो सफलता प्राप्त करने की 101% हो जाती है। इसलिए छोटी सी रकम के साथ इस कोर्स पे जुड़िए और एक एक बिंदु को पढ़ते हुए आगे बढ़िए दोस्तों। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि। जय हिंद, जय भारत।